नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं canada के बारे में। जी हां, canada की अगर आप एजेंसी को कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसके जरिए आप अपने पैसे बचा सकते हैं दोस्तों, आप फ्रॉड से बच सकते हैं दोस्तों। जी हां, अपने गली मोहल्ले शहर जिले में अगर आप अच्छी एजेंसी ढूंढना चाहते हैं, लाइसेंस्ड एजेंसी ढूंढना चाहते हैं, तो आपको क्या करना होगा, कौन सी वेबसाइट पे जाना होगा, किस तरीके से सर्च करना होगा दोस्तों, सारी की सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूं। इसीलिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। canada जो है हमेशा से इंडियन लोगों की बहुत ज्यादा मतलब पहली मतलब पसंद रही है, ठीक है, और ज्यादातर नॉर्थ इंडियन लोगों की। तो अगर आप भी canada जाना चाहते हैं, अगर आपको खुद से जॉब वगैरह नहीं मिल रही है दोस्तों, आप खुद से जॉब्स वगैरह सर्च कर करके थक चुके हैं, तो मैं आपको बता दूं कि आप एजेंसी की मदद ले सकते हैं दोस्तों। अगर आप पढ़ने जाना चाहते हैं, काम करने जाना चाहते हैं, फैमिली से मिलने जाना चाहते हैं, आपको वीजा लेने में परेशानी आ रही है, तो जल्दी से जल्दी आप अपने लिए जो है एक बढ़िया एजेंट ढूंढ लीजिए। एजेंट आप जो है चंडीगढ़ की गलियों में घूमते हुए भी ढूंढ सकते हैं, लेकिन उन एजेंट्स पे भरोसा नहीं किया जा सकता है दोस्तों। हर जगह आपको देखने के लिए मिल जाएंगे अलग अलग बोर्ड्स, पचास हजार में visa, दस हजार में visa, पंद्रह हजार में visa, लेकिन क्या वो ऑथेंटिक होते हैं? क्या उन पे भरोसा किया जा सकता है? क्या सच में वो आपको पचास हजार में canada का visa दिलवा सकते हैं? अब इस चीज की गारंटी तो मैं भी नहीं दे सकता दोस्तों, लेकिन इतना जरूर बता सकता हूं कि जिस जानकारी के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, इस जानकारी के जरिए आप अपने लिए अच्छा एजेंट जरूर ढूंढ सकते हैं। भैया आपको जो है canada की इमिग्रेशन वेबसाइट पे लेके जाऊंगा, गवर्नमेंट ऑफ canada की वेबसाइट पे लेके जाऊंगा, वहां से जो है आपको अपने लिए लाइसेंस एजेंट ढूंढने का तरीका बताने वाला हूं दोस्तों। आप जो है लोकेशन डाल सकते हैं, दिल्ली में अगर आपको एजेंट चाहिए तो आप दिल्ली के लोकेशन डाल के दिल्ली में एजेंट सर्च कर सकते हैं, चंडीगढ़ में एजेंट ढूंढ सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों आप पूरी इंडिया में अपने लिए canada का एक अच्छा एजेंट ढूंढ सकते हैं बहुत आसानी से। बस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। साथ ही मैं आपको एक और चीज क्लियर कर दूं, अगर आप एजेंसी को नहीं कॉन्टैक्ट करना चाह रहे हैं, अगर आपके पास इतने पैसे नहीं है, तो भैया दूसरा ऑप्शन तो बस एक ही है कि भैया खुद से सीवी cover letter बनाइए और जॉब्स के लिए अप्लाई कीजिए। जॉब बैंक की वेबसाइट पे जाइए, लिंक्डइन की वेबसाइट पे जाइए दोस्तों, canada के अलग अलग जॉब पोर्टल्स हैं, उन वेबसाइट्स पे जाकर के अपने लिए जॉब सर्च कर लीजिए। बहुत सारी visa स्पॉन्सरशिप जॉब्स मिल जाएंगी दोस्तों, लेकिन बहुत सारी जॉब्स ऐसी भी होंगी जिसमें आपको जो है हाई रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने पड़ेंगे, तभी आपको जो है जॉब मिलेगी। तो अगर आपको लगता है कि दोस्तों आप खुद के दम पे जॉब सिक्योर कर सकते हैं, भले ही थोड़ा टाइम लगे लेकिन जॉब मिलेगी आपको, तो भैया मैं आपको बस इतना ही सजेस्ट करूंगा कि फिर एजेंसी के चक्कर में मत पड़िए। फिर थोड़ा सा टाइम जो है अपनी जॉब सर्चिंग को दीजिए, जॉब अप्लाइंग को दीजिए, अपने लिए एक बढ़िया सीवी cover letter बनाइए। जिस भी जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी जॉब का आपके पास एक्सपीरियंस है, उसी पर्टिकुलर रोल के लिए जो है सीवी cover letter बना करके जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कीजिए दोस्तों। सपोज अगर आप क्लीनर हैं या फिर ड्राइवर हैं, तो भैया क्लीनर और ड्राइवर के ही स्किल्स या एक्सपीरियंसेस को जो है अपने सीवी और cover letter में ऐड कीजिए। उसके बाद अलग-अलग जॉब पोर्टल्स पे जाइए, अपने लिए सही कीवर्ड्स का इस्तेमाल करके जॉब ढूंढिए और फिर जॉब्स के लिए अप्लाई करना चालू कीजिए दोस्तों। अगर आपको खुद से जॉब मिल जाती है ना दोस्तों, खुद से, तो आप बहुत कम पैसों में canada जा सकते हो। लेकिन अगर आप किसी भी एजेंट को कॉन्टैक्ट कर रहे हो, फिर वो फ्रॉड एजेंट हो या ऑथोराइज्ड एजेंट हो, आपको पैसा तो लगाना पड़ेगा दोस्तों। अगर आप ऑथोराइज्ड एजेंट, लाइसेंस्ड एजेंट के पास भी जाते हो तो उनके पास भी आपको कम से कम कुछ लाख रुपए तो लगाने पड़ेंगे दोस्तों।
भले इस चीज की गारंटी है आपकी वहां पर कि आपके पैसे डूबने नहीं वाले हैं, आपको जितना टाइम लगने वाला है उतना टाइम लगेगा, लेकिन आपको visa जरूर मिलेगा, पैसा नहीं डूबेगा दोस्तों आपका, ठीक है। और इस चीज को हमेशा याद रखिएगा कि अगर आप किसी भी एजेंसी को कांटेक्ट कर रहे हैं तो आप कोशिश ये कीजिएगा कि आप उनसे ऐसी डील नेगोशिएट करें कि आपको जो है पूरा पैसा शुरुआत में ना देना पड़े, आपको जो है आधा पैसा visa के बाद देना हो या फिर कुछ अमाउंट जो है visa के बाद देना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है पहले सारा पैसा दे देते हैं, उसके बाद बस इंतजार करते रह जाते हैं, इंतजार करते रह जाते हैं, 5 महीने, 6 महीने, 7 महीने, 8 महीने, 10 महीने निकल जाते हैं, लेकिन visa नहीं आता है दोस्तों। इसीलिए पूरा पैसा कभी भी किसी भी एजेंट को ना दे, ऐसी डील कीजिए उनसे, ऐसी बातचीत कीजिए कि आपको जो है दोस्तों आधा पैसा visa के बाद देना हो, ठीक है, ये ज्यादा जरूरी है। तो भैया बहुत सारी बातें हो गई, बहुत सारी आपको जानकारी दे दी, आपको ये भी बता दिया कि अगर एजेंसी को कांटेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए आपको, किस तरीके से जॉब ढूंढना चाहिए, किस तरीके से सीवी cover letter बनाना चाहिए। आप सीवी cover letter खुद से ही बना सकते हैं दोस्तों, अगर खुद से नहीं बना पा रहे हैं तो हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे और हमसे अपना सीवी cover letter बनवा सकते हैं, ठीक है। सारी की सारी जानकारी दे दी। अब सबसे बड़े मुद्दे की बात कर लेते हैं कि एजेंसी कैसे ढूंढे और वो भी ऑथोराइज्ड एजेंसी कैसे ढूंढे। तो चलिए मैं आपको जो है canada गवर्नमेंट की वेबसाइट पर लेकर चलता हूं, वहां से आपको सारी की सारी जानकारी देता हूं, फिर वीडियो के एंड में कुछ बातें करेंगे। तो चलिए चलते हैं।
दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इस वक्त मैं आपको गवर्नमेंट ऑफ canada की वेबसाइट पे लेके आ गया हूं और इस वेबसाइट से मैं आपको बताने वाला हूं कि जिस एजेंट्स की आप मदद लेते हैं कि क्या वो एजेंट्स ऑथोराइज्ड हैं या नहीं, और अगर ऑथोराइज्ड नहीं है तो किस तरीके से आप अपने लिए ऑथोराइज्ड एजेंट ढूंढ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। आपको जो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, find out if your representative is authorised. India में जो है बहुत सारी जगह पे अलग अलग टाइप की एजेंसीज आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। बहुत सारी एजेंसीज जो है इसमें फ्रॉड कर लेते हैं, तो इसीलिए उन एजेंसीज के बारे में जानना ज़रूरी है, उन एजेंसीज के बारे में पता लगाना ज़रूरी है कि क्या वो एजेंसीज जो है आपको visa एडवाइस करने में या फिर आपको इमिग्रेशन एडवाइस करने के लिए अथ-, मतलब ऑथराइज्ड है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको find out if your representative is authorised वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेना है। नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको जो तीन ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। You can check if a person is licensed to represent immigrants और टू गिव एडवाइस, अगर वो इन तीनों ऑप्शंस में से किसी एक ऑप्शंस में बिलोंग करते हैं तो। सबसे पहले आप जो है college of immigration and citizenship consultants वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे इस पर क्लिक करते हैं हमारे सामने जो एक नई वेबसाइट खुल जाएगी सी आई सी सी की, ठीक है। इस सी आई सी सी की वेबसाइट पे नीचे की तरफ आएंगे और आपको जो है ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा कि इंग्लिश में आप कंटिन्यू करना चाहते हैं या फिर फ्रेंच में आप कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो इंग्लिश वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर लिखा हुआ है फाइंड एन इमिग्रेशन कंसल्टेंट, ठीक है। ये एक पब्लिक रजिस्टर है जिसमें जो है आप अपने लिए कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट ढूंढ सकते हैं और जान सकते हैं कि क्या वो आ, मतलब एजेंट ऑथराइज्ड है या नहीं, ठीक है। यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। नीचे की तरफ आने के बाद जो है आपको यहाँ पर एक सर्च बार देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं R C I C info advanced R C I C search, ठीक है। लास्ट नेम फर्स्ट नेम डाल सकते हैं आप एजेंट का, R C I C I hashtag number डाल सकते हैं, स्टेटस डाल सकते हैं, कंपनी का नाम डाल सकते हैं, एजेंट का लास्ट नेम डाल सकते हैं। और ये सब अगर चीज़ें आपको नहीं पता है दोस्तों, अगर आप खुद के लिए नया एजेंट ढूंढना चाहते हैं तो आप सर्च बाय लोकेशन कर सकते हैं, ठीक है। दोनों ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। सपोज आपके पास पहले से कोई एजेंट है तो आप जो है उनका नाम पता डाल करके उसके बारे में जान सकते हैं कि क्या वो एजेंट ऑथोराइज्ड है या नहीं। और अगर आ, कोई नया एजेंट नहीं है आपके पास तो अपने लिए एक बढ़िया एजेंट ढूंढिए, कंट्री डिटेल्स डालिए यहाँ पर, यहाँ इंडिया डाल सकते हैं या फिर सिटी वगैरह का डाल सकते हैं दोस्तों। सिटी में जो है आप दिल्ली, पंजाब, हरियाणा ऐसा कुछ भी डाल सकते हैं दोस्तों। और उसके बाद जो है दोस्तों आपके सामने अलग-अलग तरह की एजेंसीज आ जाएगी। अभी मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर डालते हैं दिल्ली। सबसे पहले लोग जो है दिल्ली ही सर्च करते हैं, तो मैंने भी एक बार दिल्ली सर्च कर लिया दोस्तों, ठीक है। यहाँ सर्च कर लेंगे, सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ जो है ऑथराइज्ड एजेंट्स की जानकारी आ चुकी है। बेदी अनीशा, भारद्वाज ऋषि, गुलाटी छवि, जुनेजा हरलीन कौर, खुराना राजबीर सिंह और सिंह करणवीर, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सभी का स्टेटस क्या है, एक्टिव स्टेटस है। कंसल्टेंट आइडेंटिफिकेशन भी बताई जा रही है दोस्तों। इनका जो है कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आपको देखने को मिलेगा। कॉन्टैक्ट वाले आपको ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ऊपर की तरफ आपको देख सकते हैं यहाँ पर जानकारी आ चुकी है। City New Delhi, province New Delhi, country India, company का नाम क्या है, सेवन सीज इमिग्रेशन। इस कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पे एक और बार क्लिक कर सकते हैं दोस्तों और उसके बाद जो है सारी की सारी जानकारी आपके सामने आ जाएगी एजेंट की, और फिर उस हिसाब से जो है आप अपने लिए एजेंट ढूंढ सकते हैं दोस्तों और एजेंट को कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। इस इन्फॉर्मेशन को खोलने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन यहाँ देख सकते हैं अब ये खुल चुका है दोस्तों। यहाँ पर देखिए कंपनी का नाम सेवन सीज इमिग्रेशन, ईमेल और फ़ोन नंबर जो है आपके सामने आ चुका है। ईमेल पे जो है आप अपना सीवी cover letter सेंड कर सकते हैं, क्वेरी लिख सकते हैं जो भी आपकी क्वेरी है। अगर ये रिस्पॉन्सिव हुए तो आपको जो है रिस्पॉन्स इनकी साइड से आ जाएगा दोस्तों। अदरवाइज फ़ोन नंबर दिया गया है दोस्तों, आप डायरेक्ट फ़ोन नंबर पर इन्हें कॉल वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप दूसरे एजेंट के बारे में जान सकते हैं, जानना चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं land bird immigration services, contact वाले ऑप्शन पर फिर से क्लिक करेंगे और जो जानकारी होगी इनकी आपके सामने आ जाएगी दोस्तों। थोड़ा सा टाइम लग रहा है, पता नहीं लोड होने में यहाँ पर, लेकिन आपके सामने जो है लोड होकर के जानकारी आ जाएगी। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये जानकारी आपके सामने आ चुकी है। इनका ईमेल आईडी दिया गया है, इनका फ़ोन नंबर नहीं दिया गया है दोस्तों, ठीक है। और कंपनी का नाम बताया ही जा रहा है, तो आप जो है गूगल पे जाकर के कंपनी का नाम सर्च कर सकते हैं और वहाँ से बाकी की डिटेल्स निकाल सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर जो है सिटी चेंज कर सकते हैं दोस्तों, अपने लिए अच्छी एजेंसी खोज सकते हैं दूसरी सिटीज़ में। जैसे यहाँ चंडीगढ़ डाल दिया मैंने दोस्तों, चंडीगढ़ डालने के बाद सर्च कर लिया है। यहाँ पर चंडीगढ़ में अभी देख सकते हैं चार एजेंट जो है एक्टिव हैं, जो कि कैनेडियन गवर्नमेंट द्वारा ऑथराइज्ड एजेंट्स है दोस्तों। आप इन एजेंट्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप जो है अपने पैसे बचा सकते हैं दोस्तों। अगर आप इन एजेंट्स को कॉन्टैक्ट करते हैं तो आपके फ्रॉड होने के चांसेस जो है आपके साथ बिल्कुल कम हो जाते हैं दोस्तों। आप बहुत आसानी से अपने लिए वीज़ा वगैरह हासिल कर सकते हैं, फिर चाहे वो स्टडी वीज़ा हो, वर्क वीज़ा हो या फिर किसी भी टाइप का वीज़ा हो दोस्तों। ये ऑथराइज्ड एजेंट्स हैं, आपकी मदद करेंगे और इनके पास जो है लाइसेंस वगैरह भी है।
आप देख सकते हैं दोस्तों चंडीगढ़ के इस एजेंट की जानकारी भी आपके सामने आ चुकी है। आप मतलब इसी तरीके से जो है अलग-अलग सिटी या फिर प्रोविंस का नाम डाल करके जो है सर्च कर सकते हैं लोकेशन वाइज और अपने लिए एक बढ़िया एजेंसी ढूंढ सकते हैं यहाँ advanced R I C I C search में, ठीक है। तो अगर भैया आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जहाँ तक रही बात खुद से जॉब सर्च करने की, तो वो भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा।
देखा दोस्तों कितनी आसानी से आप भी खुद के लिए Canada का एक बढ़िया एजेंट ढूंढ सकते हैं। मैंने आपको सर्च करके एक एक चीज बता दी है दोस्तों। अब इसी तरीके को जो है फॉलो करके आप अपने लिए एजेंट ढूंढ सकते हैं। आप बिहार में किसी भी शहर में है दोस्तों, अगर वहां पर कोई एजेंसी है तो आप लोकेशन डाल के सर्च कर सकते हैं। सपोज पटना में आपको एजेंसी सर्च करनी है तो पटना डाल करके एजेंसी सर्च कीजिए, अगर होगी तो वहां पर आपके सामने आ जाएगी, अगर नहीं होगी तो आप अपने आ, मतलब शहर के अगल बगल जो बड़ा शहर है वहां सर्च कर सकते हैं दोस्तों। यूपी में लखनऊ में सर्च कर सकते हैं। फिर अगर आप दिल्ली के आसपास रहते हैं तो दिल्ली में आप एजेंसी सर्च करके दिल्ली आकर के उन एजेंसी वालों को विजिट कर सकते हैं दोस्तों, या फिर उन्हें कॉल पे बात कर सकते हैं, ठीक है। चंडीगढ़ वालों के लिए चंडीगढ़ है ही, उसके बाद नीचे साउथ में जो रहते हैं वो चेन्नई, हैदराबाद, बड़े-बड़े शहरों का लोकेशन डाल करके वहां के लिए जो है एजेंसी सर्च कर सकते हैं। तो इस तरीके से एजेंसी सर्च कर सकते हैं दोस्तों बहुत आसानी से। साथ ही एक और ट्रिक और टिप बताना चाहूंगा आपको जो है, अगर आप बाहर के देशों में जॉब्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप जॉब्स के बारे में जानना चाहते हैं, अगर एजेंसीज वेबसाइट्स के बारे में जानना चाहते हैं, तो आपके लिए एक बढ़िया वेबसाइट लेके आया हूं दोस्तों, जिस वेबसाइट पर आपको सारी जानकारी मिलेगी। इस वेबसाइट का नाम है W W W dot jobs and visa dot com. जल्दी से इस वेबसाइट को विजिट कीजिए दोस्तों। इस वेबसाइट पे आपको हर एक कंट्री की जानकारी मिलेगी दोस्तों, फिर वो European Country हो, वो न्यूजीलैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, डजेंट मैटर दोस्तों, सारी कंट्रीज की आपको जानकारी मिलने वाली है, कौन सी जॉब पॉपुलर है, कौन सी जॉब के लिए कितना पैसा मिलेगा। तो इसीलिए जल्दी से जल्दी जाकर के इस वेबसाइट को चेकआउट कीजिए। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो को पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।